पहले क्या प्रॉफिट आता था इनका? जैसे मक्का और गेहूं उगाते थे आप तो कितने के पैसे बन जाते थे? जैसे
पैसे पूसे नहीं बनते थे, अपना ही गुजारा चलता था।
अपने गुजारा चलता था। एक सीजन में कितना के पैसे आ जा रहे हैं हमें मतलब?
एक सीजन में आ जा रहे हैं तीस का हजार। अभी शुरुआत है ना।
तीस एक हज़ार। तो हेलो दोस्तों स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Chhatru Farming में। तो दोस्तों आज हम आए हुए हैं डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में Jhanduta तहसील में। और आज हम आपको दिखाएंगे कि ये जो guava की कितनी अच्छी जो है यहाँ पे फार्मिंग हो रही है और इसका शुरू से लास्ट तक का जो भी कैसे क्या प्रोसेस है प्लांटेशन से लेके हर चीज़ जो है वो आज यहाँ के जो जिनने जिन फार्मर ने ये किया हुआ है काम उनसे बात करेंगे। तो नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
तो आप अपना नाम बता दो पहले तो।
मेरा नाम मधुबाला है।
मधुबाला।
हाँ जी।
और ये लोकेशन कहाँ जैसे पड़ती है? ये Jhanduta तहसील है ना?
Jhanduta तहसील है, बैन कोटलू गाँव।
अच्छा बैरन कोटलू गाँव है ये। तो सबसे शुरू में आप ये बताओ कि आपने सबसे पहले क्या करते थे इन खेतों में?
पहले हम गेहूं और मक्की उगाते थे।
अच्छा तो ये फिर इस चीज़ का कैसे मन में आया कि हम यहाँ पे अमरूद लगाएं?
ये तो हमारे को स्कीम मिली एग्रीकल्चर वालों की तरफ से, उन्होंने बताया, फिर उसके कारण लगाया हमने बूटे पौधे।
अच्छा अच्छा तो जितने भी प्लांटेशन हुई है ये सारी एग्रीकल्चर वालों ने करवाई कि सारी?
हाँ जी। हाँ जी, सभी पौधे उन्होंने दिए हुए हैं हमारे
अच्छा और लगा लगाए किसने हैं फिर ये पौधे?
को, लगाए खुद हमने अपने आप में।
अच्छा अपने आप लगाए हैं ये आपने।
हाँ जी।
तो पहले क्या प्रॉफिट आता था इनका? जैसे मक्का और गेहूं उगाते थे आप तो कितने के पैसे बन जाते थे? जैसे
पैसे पूसे नहीं बनते थे, अपना ही गुजारा चलता था।
अपना ही गुजारा चलता था ना।
हाँ जी।
और अब क्या प्रोडक्शन आ रही है इनसे? मतलब कितने के पैसे हो जा रहे हैं? मतलब जब भी एक सीज़न में कितना के पैसे आ जा रहे हैं हमें? मतलब
एक सीजन में आ जा रहे हैं तीस का हजार। अभी शुरुआत है ना।
तीस एक हज़ार। शुरुआत है अभी, प्लांट भी छोटे हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
कितनी प्रोडक्शन ले ली, कितने एज होगी इनकी? जैसे ये आपके जो पीछे हैं ये अमरूद के पेड़ हैं, चार साल के हो गए ही है ना।
इनके हो गए चार साल। हाँ जी।
तो अभी कटिंग नहीं की है इसकी, कब होगी कटिंग?
कटिंग इसकी मई में होगी, अभी फ्रूट लेने उसके बाद होगी।
अच्छा अच्छा फ्रूट लेने हैं। तो इस बार भी तीस एक हज़ार रुपये की आपने मतलब सेल कर दिया मतलब।
इस बार नहीं की, अभी पिछली बार की, अभी हमने करनी है इस बार।
अच्छा अच्छा ओके ठीक है। तो यानी बड़ा अंतर है, मतलब अगर गेहूं और मक्का उगाएंगे तो उसको <laughs> आधे से ज़्यादा तो जानवर ही खा जाएंगे और मतलब वो प्रोडक्शन नहीं आएगी। तीस एक हज़ार रुपये का कभी भी नहीं प्रॉफिट हो पाएगा अगर हम यही करेंगे तो, है ना?
नहीं होगा।
नहीं होगा, कभी नहीं होगा।
हाँ जी, नहीं जी।
और अगर हम ये जैसे अमरूद की कितनी अच्छी आजकल मार्केट में कम से कम नहीं भी होगा तो डेढ़ सौ रुपये किलो होगा अमरूद, है ना?
हाँ जी।
है कौन सी वैरायटी है ये अमरूद की?
ये हमारे पास ललित है और श्वेता और धवल है।
अच्छा डबल है, तीन वैरायटी हैं आपके पास।
हाँ जी।
तो ये मैं देख रहा हूँ आपके यहाँ पे गांव में ना लगभग लगभग सभी ने यही अमरूद का ही किया हुआ है काम, है ना?
हाँ जी।
अच्छा, तो आपके सभी ने यही वैरायटी लगाई हुई है कि आपकी अलग हैं ये?
नहीं नहीं सभी ने यही यही वैरायटी लगाई हुई है।
अच्छा, ये एग्रीकल्चर से ही मिले थे आपको प्लांटेशन वगैरह सब कुछ।
हाँ जी। हाँ जी।
और ये देखभाल कौन करते हैं यहाँ पे?
ये हम अपने आप खुद ही करते हैं।
अच्छा, अपने आप ही करते हैं ये।
हम्म।
तो काफ़ी अच्छा लगा। आ, इनके जो हस्बैंड है ये भी हैं हमारे साथ, तो मैं वो चाहूँगा कि ये भी आ जाएं थोड़ी देर। मतलब ठीक लग रहा है आपको कुल मिला?
बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया है ना जी।
हाँ, तो और भी जो लोग हमें देख रहे हैं उनको भी क्या बोलोगे आपकी?
वो वो भी इसको अगर लगाएंगे तो बेनिफिट में रहेगा, ज़्यादा फ़ायदा रहेगा, क्योंकि गेहूँ मक्का में तो कोई फ़ायदा नहीं है।
मैं भी यही सोच रहा हूँ और मेरा आज का वीडियो बनाने का मेन मोटिव यही था कि गेहूं और मक्का की अगर हम प्रोडक्शन लें तो उससे इतना ज़्यादा फार्मर का प्रॉफिट नहीं होगा।
हाँ जी।
उसके बजाय अगर हम जैसे guava हो गया, कई जगह हमने देखा है कि फार्मर लीची भी उगा रहे हैं, अनार लगा रहे हैं, नींबू उगा रहे हैं, है ना, मौसमी है ना।
हाँ मौसमी है, मौसमी भी है। हाँ जी, हाँ जी।
तो ये चीज़ की करने से क्या है कि अपनी प्रोडक्शन भी ठीक ठाक आएगी और मतलब अच्छा फार्मर को काफ़ी बेनिफिट मिलेगा, है ना।
हाँ बहुत बढ़िया बढ़िया रहेगा। हाँ जी।
गेहूं और मक्का जो है वो हम किसी से ले भी सकते हैं ना।
हाँ वो तो मिल जाता है ना जैसे।
हाँ हाँ, तो उसको लेके और अपना जितने भी हमारी, मैं देख रहा हूँ इतना अपना जितना भी एरिया दिखाई दे रहा है मुझे, वो सब में ही अमरूद ही अमरूद लगे हुए हैं।
हाँ जी हाँ जी। अमरूद, हाँ जी, हाँ जी।
ये अमरूद की फार्मिंग होती है, कुछ और भी होता है?
नहीं नहीं, अमरूद है यहाँ पे कामयाब है ना जी।
बेसिकली अमरूद ही।
अमरूद, हाँ जी।
तो इसको क्लाइमेट का कैसे क्या होता है कि कैसा मौसम चाहिए?
नहीं, इसका ऐसा मौसम का ऐसा भी हो, ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा,
अगर कोहरा भी पड़ता है ना तो ज़्यादा ठंड हो गई तो भी इसको प्रॉब्लम नहीं आती है।
को, कोई दिक्कत नहीं होगी।
अगर अनार अनार लगाएंगे तो वो नहीं चलता है, मौसमी भी कम चलेगी यहाँ पे ना, क्योंकि यहाँ वो मौसमी के लिए पानी क्लाइमेट ज़्यादा, लीची भी अच्छी चलती है।
हाँ, और लीची भी मेरे को लग रहा है चलेगी अच्छी, तो उसको भी तो कोहरे का ठंड में कुछ नहीं होता।
हाँ हाँ जी, हाँ जी। नहीं, उसको नहीं आता है कुछ। नहीं नहीं।
तो काफ़ी बढ़िया लगा आपसे बात करके।
हाँ जी, हाँ जी।
और हमारा ये आज का एक छोटा सा ही एक इंटरव्यू था। और अगर आप लोग भी चाहते हैं कि और भी ऐसी ऐसी वीडियोस और लेके आएँ आप सभी के लिए, तो चैनल पर बने रहें। और जिसके भी नियर अबाउट में कुछ भी की फार्मिंग हो रही है, जैसे किसी भी चीज़ की फार्मिंग, और तो आप हमें कमेंट करें और हमारा फ़ोन नंबर भी हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालते ही हैं, तो वहाँ से कांटेक्ट करें। हम आपके यहाँ पे आके जो है वो वीडियो शूट किया करेंगे। आप किसी भी चीज़ की फार्मिंग करते हैं, आप पिगरी का काम करते हो, आप गोट फार्मिंग करते हो, अगर आपका अच्छा काम है जो जिसको आप दिखाना चाहते हैं अपने ऑल ओवर इंडिया में, ऑल ओवर अपने हिमाचल में, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और हम आपके यहाँ पे आएंगे और वीडियो शूट करेंगे। तो बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे मिले, बहुत बहुत धन्यवाद जी आपका, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो वीडियो को मैं अब यहीं पे ही ख़त्म करने जा रहा हूँ, क्योंकि इन लोगों के पास भी टाइम नहीं है और हम <laughs> एकदम से ही आ गए इनके घर पे, हमने कोई ऐसा कोई प्लान था नहीं हमारा।
बट कोई बात नहीं, हमें अच्छा लगा ये जहाँ पे अभी काम चल ही रहा था। क्या काम क्या छोड़ के आए हो आप?
अमरूदों की खुद निदाई कर रहे थे।
<laughs> अच्छा, निदाई गुडाई कर रहे थे अमरूदों की, तो हमने बोला कि रिक्वेस्ट की कि थोड़ी देर के लिए आप आ जाओ। तो ये एक बार मैं ये और दिखाना चाहूँगा कि इसके एक प्लांट से दूसरे प्लांट की का जो डिस्टेंस है वो कितना होगा?
दो मीटर है।
दो मीटर, दो दो मीटर की है ये डिस्टेंस।
हाँ।
और ऐसे ऐसे की जो है वो तीन की है, है ना।
ये इसमें तीन है।
चलो
नज़दीक है ना, थोड़ा सा दूर लगेंगे तो और अच्छा रहेगा ना।
हम्म हम्म। चलिए ठीक है, तो बहुत अच्छा लगा हमें यहाँ पे आके और इनका इंटरव्यू करके। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है, थोड़ी भी इंफॉर्मेशनल लग रही है, तो चैनल पर बने रहें और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।